JAI RCM। सभी को स्वागत करता हूं हमारे चैनल के और एक फ्रेश वीडियो में। आज के इस वीडियो में ऐसे 6 नियम आपको बताने वाला हूं, ऐसे 6 प्रोसेस आपको बताने वाला हूं, जिससे क्या होगा कि आपका दिशा और दशा दोनों ही बदलने वाला है। अगर आप सही नहीं हुए तो आपका टीम कभी भी आपका बात नहीं सुनेगा, या आपके अंदर वो 6 खूबी अगर नहीं रहेगा तो आपका बिजनेस एक्सपोनेंशियली ग्रो होना तो पॉसिबल ही नहीं है। वीडियो में आप ज़रूर आखिरी तक बने रहिए, क्योंकि ये जो ट्रिक है ना, ये ट्रिक आपको आपके अंदर ज़रूर इम्प्लीमेंट करना चाहिए और इससे क्या होगा कि आपका जो व्यवहार है, आपका जो कैरेक्टर है, उसमें बहुत सारा सुधार आएगा। आज बहुत लोग अपना ईगो में अंधा होकर रहता है, लेकिन दोस्त कोई भी सिस्टम में सक्सेस होने के लिए एक सिस्टम चाहिए होता है, क्योंकि बिना सिस्टम का ना कुछ भी नहीं होता है। अभी आप जो ये वीडियो देख रहे हैं, अगर यूट्यूब नहीं रहता, अगर ऐसे कम्युनिकेशन आपसे नहीं रहता तो ये वीडियो आप तक नहीं पहुंचता। तो एक सिस्टम का ज़रूरत पड़ता है। तो ये सिस्टम में सक्सेस होने के लिए आपको सिस्टम चाहिए और उसी सिस्टम के बारे में आज आपसे डिस्कस करूंगा। वीडियो शुरू करने से पहले थोड़ा सा खुद का इंट्रोडक्शन देना चाहूँगा। नाम बापुन दास, बिलोंग करता हूँ वेस्ट बंगाल से और आप देख रहे हैं JRCM YouTube channel. Number 1, never do new anything before counselling your upline. आप अगर आपके बिजनेस में कुछ इंप्लीमेंट करना चाहते हैं, अगर आपका कोई अपलाइन है, ज़रूर डेफिनेटली आपका अपलाइन होगा, तो आपके अपलाइन के साथ संपर्क करे बिना आप कभी भी अपने बिजनेस में उस चीज़ को इम्प्लीमेंट ना करें। अगर आप ऐसा करते हैं तो कहीं ना कहीं आपको इस बिजनेस में बहुत बड़ा झटका लगने वाला है, क्योंकि आपके इस बिजनेस में जो जो घटित हो गया है या जो प्रॉब्लम हो रहा है उसको आपसे ज़्यादा भली भांति जानता है आपका अपलाइन। तो आपके अपलाइन के साथ कांटेक्ट करके आप जो चीज़ इम्प्लीमेंट करने वाले हैं उस चीज़ के बारे में उनसे अगर डिस्कस करेंगे तो आपको बता सकता है कि ये चीज़ करना चाहिए या नहीं। अगर आप ये चीज़ उनके डिस्कस के बाद करेंगे आपको बेहतर रिजल्ट मिलेगा। दोस्तों negative एक ऐसा चीज़ है, अगर इसको आप फैलाएंगे तो आपके अंदर ही उतना ही बढ़ेगा जितना बाहर फैलेगा। इस बिजनेस का 2 नंबर सिद्धांत यही कहता है, never do pass anything with your upline, downline और cross line. Upline, downline और cross line में कोई भी नेगेटिविटी मत फैलाइए, क्योंकि अगर ये आप कर लिए तो ये बिजनेस का आपका आखिरी दिन होने वाला है। दोस्तों ये आपको तुरंत नहीं पता चलेगा, लेकिन एट ए टाइम एक समय ऐसा आएगा जिसमें आपका कोई भी रिस्पेक्ट नहीं होगा, टीम में आसपास आपका रिस्पेक्ट टोटली ज़ीरो होने वाला है और आपको कोई भी बिलीव नहीं करेगा, क्योंकि जब किसी को पता चलेगा वो सच्चाई, तब आपका वैल्यू उस लेवल का नहीं रहेगा जब आज के समय का है। नंबर 3, दोस्तों ये बिजनेस में आपका बिजनेस पार्टनर या कोई भी थर्ड पार्टी जिससे आप बैठ रहे हैं, वो family आपको सोचना पड़ेगा वो family मेरा family है। अगर आप सोचते हैं कि वो family के साथ आप अगर खिलवाड़ करते हैं या family के साथ कोई भी ऐसा अननेचुरल रिश्ता आप बनाते हैं, फ्रॉड, ये सब चीज़ आप किसी के साथ नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ये बिजनेस का पहला सिद्धांत ये कहता है कि आपको सत्य बनना पड़ेगा। आपके अंदर कोई भी झूठ अगर छुपा हुआ रहेगा तो आप इस बिजनेस से बड़ा कुछ कर ही नहीं सकते हैं। ये बिजनेस जो है ना आपको परीक्षा लेता है और जो इस परीक्षा में सक्सेस होता है वही इस बिजनेस का आज हीरो है।
तो आप अगर इस बिजनेस का हीरो नहीं है तो इसके पीछे सबसे बड़ा रीज़न है कि आपके अंदर वल्गैरिटी है, आपके अंदर negative कमेंट पास करने का जो ज़रिया है वो है। क्योंकि 3 नंबर पॉइंट आपको यही सिखाता है, आप किसी के family, किसी अन्य व्यक्ति के साथ कभी भी ज़िंदगी में खिलवाड़ मत कीजिए। अगर आपसे कोई भी मदद बनता है तो उन लोगों को मदद कीजिए, लेकिन उनका नुकसान मत कीजिए। दोस्तों ये 4 नंबर पॉइंट ना कहीं ना कहीं हमारे अंदर भी है, आपके अंदर भी है और किसी के अंदर भी है। हम लोग क्या करते हैं, हम लोग चुगली करने में बहुत मस्त रहते हैं। हम किसी के भी शिकायत किसी को कर देते हैं, किसी का भी कंप्लेंट किसी को कर देते हैं अननेचुरली, जो उतना भी नहीं है लेकिन उस बात को हम इतना बढ़ा चढ़ा के बोलते हैं, जिससे क्या होता है कि और थर्ड पार्टी को लगता है कि सही में ये बंदा सही बोल रहा है। लेकिन दोस्तों ये आप मत सोचिए कि आप उसका नुकसान करवा रहे हैं, इतना आप सोच लीजिए कि ये आपका नुकसान करवा रहे हैं, क्योंकि ये आपको तब पता नहीं चलेगा जब आप उसको बोल रहे हैं, बाद में आपको रियलाइज होगा कि सही में आप कुछ गलती किए हैं। किसी को भी आप क्रिटिसाइज मत कीजिए, किसी को आप मत बोलिए कि आप ये नहीं कर सकते हैं, आप उनका उत्साह बढ़ाइए, उनको बोलिए कि आप ये कर सकते हैं। 5वां number point, mind your own business, don't discuss your business with your cross line और down line. दोस्तों ये 5 नंबर पॉइंट तो वैसे ही हम लोग मानते हैं, लेकिन फिर भी बता देते हैं कि आपका बिजनेस आपका बिजनेस है और किसी का बिजनेस नहीं है। आपका बिजनेस देखने का अधिकार ओनली फॉर आपका अपलाइन का है, ना आपका डाउनलाइन का, ना आपका cross line का। तो इस बात को ज़रूर ध्यान दीजिएगा, आप कभी भी आपका बिजनेस आपका डाउनलाइन और cross line में शेयर मत कीजिए, इससे आपके बिजनेस के ऊपर एक बैड इम्पैक्ट पड़ता है। और ये 6 नंबर और सबसे लास्ट पॉइंट है, नेवर यूज़ एनी alcohol और स्मोक। आप अगर नशा को नहीं छोड़ेंगे तो rcm को आप कैसे शिकारेंगे? क्योंकि rcm में आप अगर आएंगे तो आपका सेहत अच्छा होना चाहिए। और आप एक बात बोलिए, आप अगर नशा करेंगे, आप अगर स्मोक करेंगे तो क्या आप सही रह सकते हैं? डेफिनेटली आपका आंसर होगा नो। तो मैं काइंडली रिक्वेस्ट करूंगा, आप अगर ऐसा कुछ काम कर रहे हैं प्लीज़ इसको स्टॉप कीजिए। मैं जानता हूँ ये थोड़ा सा निजी मामला का बात हुआ, लेकिन आप एक बार सोच के देखिए, आरसीएम बिजनेस में आप अगर सक्सेस होना चाहते हैं तो ये अगर रूल्स के अंदर लिखा है तो ये रूल्स को तो ज़रूर मानना चाहिए। छोटा सा एक बात बोलना चाहूँगा, यहाँ पे जो 6 पॉइंट बोला है, आप ऐसा मत सोचिए कि हम 6 पॉइंट को मेंटेन करते हैं, हम भी ऐसा मेंटेन नहीं करते हैं, लेकिन मेरे अंदर जो एफिशिएंसी है, मेरे अंदर जो कैपेसिटी है, उसमें हम 100% एफर्ट डाल के इसको मेंटेन करने की कोशिश करते हैं। और आपसे बहुत कुछ सीख के और लोगों से बहुत कुछ सीख के हम इसको और भी ज़्यादा इम्प्रूव कर रहे हैं। हम ऐसा आपको कभी नहीं बोले कि आप इसको डायरेक्ट छोड़ दीजिए। दोस्तों डायरेक्ट किसी को भी कुछ भी छोड़ाना मुश्किल है, लेकिन आप अगर कोशिश करेंगे तो नामुमकिन नहीं है। मैं चाहता हूं आप मुमकिन कोशिश कीजिए, आपका कोशिश सफल होगा। आज का ये वीडियो कैसा लगा, मैं आशा करता हूं आपको ये वीडियो अच्छा लगा। आप अगर ये सब चीज़ के बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं या आरसीएम बिजनेस के बारे में आप अधिक जानना चाहते हैं, मैं रेकमेंड करूंगा JRCM app, play store में जाइए, jayrcm लिखिए, ऐप को इंस्टॉल कीजिए। JRCM app के बारे में टेक्स्ट में हिंदी में इतना शानदार तरीके से लिखा हुआ है, आप पढ़िएगा तो आपको मज़ा आ जाएगा। या मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ, आप JRCM app को ज़रूर डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो ये सारे जगह पे आप शेयर कीजिए। इस वीडियो को अगर आप अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिए। इस वीडियो को लाइक एम रखते हैं 1000, मैं आशा करता हूँ आप लोग कर देंगे। इस चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you JRCM, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में।